Hello friends, welcome back on क्या कैसे आप सभी? आज करता हूँ बहुत अच्छे हो गए। तो फ्रेंड, अगर आप इस तरह के amplifier और home theatre काम सीख रहे हैं या सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको ज़रूर देखना चाहिए। फ्रेंड, जो amplifier और जो home theatre होता है, जिसमें ज़्यादातर आईसी का यूज होता है, उसमें सबसे ज़्यादा फॉल्ट आईसी ही से आता है। क्या होता है, आपकी आईसी या तो शॉर्ट आती है या फुल डेड आती है, जिसके वजह से आपका जो आउटपुट में जो स्पीकर होता है वो एकदम वर्क नहीं करता है। तो आप कैसे पता कर सकते हैं जो आपका amplifier और home theatre का आईसी है वो शॉर्ट है या ख़राब है, कैसे पता किया जाता है? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दो मेथड बताऊंगा, जिन दो मेथड से आप किसी भी ऑडियो आईसी को पता कर सकते हैं कि वो शॉर्ट है या ख़राब है कि नहीं। तो प्लीज़ आज की इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और कर रखा है तो थैंक यू सो मच. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ कि आप किसी भी ऑडियो आईसी को multimeter चेक नहीं कर सकते। ऐसे बहुत से लोग कहते हैं कि कोई सा भी जो आईसी होता है, चाहे वो बासठ तिरासी हो, जो आपका चौवालीस चालीस होता है, जो आपका home theatre बीस तीस और बीस पचास होता है, उसको multimeter चेक किया जा सकता है और से फ्रेंड चेक हो जाता है। बट कोई कोई आईसी क्या होता है फ्रेंड कि जो चेकिंग में ठीक दिखाएगा, पर जो वर्किंग का टाइम आएगा, जो amplifier सिग्नल करता है, तब वो गड़बड़ करता है। तो आप multimeter चेक नहीं कीजिए। मैं आपको उससे भी आसान दो मेथड बताता हूँ। सबसे पहला कि आपकी आईसी शॉर्ट है या नहीं, कैसे पता करना है। तो मैं इसको चेक करने का दो मेथड है। तो सबसे पहले अगर आपके आउटपुट में जो आपका amplifier का आउटपुट होता है, जिसमें हम लोग स्पीकर को इन करते हैं, उसमें अगर डीसी आ रहा है, जो आपका डीसी वोल्टेज होता है ये आ रहा है, तो आप समझिए आपका हंड्रेड एंड वन परसेंट जो आपकी आईसी है शॉर्ट हो गई है। फिर जब आपकी आईसी शॉर्ट होती है तो एसी की जगह डीसी को निकालती है आउटपुट में। कभी भी जो स्पीकर चाहे के लिए एसी करंट चाहिए होता है, पर डीसी की जो आईसी अगर शॉर्ट आती है तो डीसी करंट को निकालती है, जिसके वजह से आपका स्पीकर भी जल जाता है जल्दी। पहला मेथड यही है, आपको देखना है कि आपके आउटपुट में कौन सी वोल्टेज निकल रही है। सबसे पहले आपको एसी करंट पे लगा के, जो आपका multimeter को एसी करंट पे लगा के यहाँ amplifier में सॉन्ग प्ले करके यहाँ चेक करना है। अगर यहाँ एसी करंट शो हो रहा है तो आपका आईसी ठीक है, अगर एसी करंट शो नहीं हो रहा है, आपका डीसी करंट आ रहा है, तो आपका आईसी शॉर्ट हो गया है। और फिर आईसी शॉर्ट होने पे स्पीकर बहुत ज़्यादा हमिंग करता है, घंग ऐसे करता है, तो ऐसा अगर हो रहा है तो आपका आईसी शॉर्ट है। और जो सेकंड मेथड है, आपको अपनी आईसी जो जोन सी भी ऑडियो आईसी है उस पर उंगली रख के चेक करना है। आपको सबसे पहले इसमें सॉन्ग को प्ले करना है और स्पीकर को कनेक्ट करना है। उसके बाद आपको उंगली को रख के देखना है, या आपके पास टेम्परेचर मीटर है उसको भी रख के देख सकते हैं। और ऐसे उंगली जलेगी नहीं, आपको उंगली रख के देखना है। अगर जो जोन सी आई सी, जैसे इसमें दो आईसी है, ये आईसी के तीन आईसी होती है, तो आपको तीनों पे बारी बारी चेक करना है। आपको दो या तीन मिनट चलाना है पहले स्पीकर से अथी amplifier को, उसके बाद आपको तीनों आईसी पे या दोनों आईसी पे हाथ लगा के देखना है, जोन सी भी आईसी ओवर हीट हो रही है या हद से ज़्यादा हीट हो रही है तो आईसी आपकी शॉर्ट होगी। फ्रेंड, आईसी हीट होती है पर ज़रूरत से ज़्यादा अगर होती है तो उसको हम लोग शॉर्ट मानते हैं। तो मैंने यही दो तरीका होता है जिससे आप शॉर्ट आईसी को बहुत आसान तरीके से पहचान सकते हैं। अब चलिए बताता हूँ कि अगर आपके आउटपुट में कोई वोल्टेज नहीं है, मतलब कोई सिग्नल नहीं आ रहा है, मतलब स्पीकर लगाने में डेड है, तो आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपका आईसी का ही फॉल्ट है। सबसे पहले आपका जोन सा भी आईसी है, माई फ्रेंड आपका है बासठ तिरासी आई सी, तो आपको सबसे पहले गूगल पे जाके इसका डेटा शीट निकालना है कि इसी कौन से पिन नंबर पे आपको वोल्टेज देना होता है। फ्रेंड, आईसी के एक पिन नंबर पे आपको डीसी वोल्ट देना होता है, जिसको हम लोग अडेप्टर या ट्रांसफार्मर की मदद से देते हैं। तो सबसे पहले आपको उसी वोल्टेज चेक करना है कि उस लेग तक वोल्टेज तो प्रेजेंट है ना। अगर उस लेग तक वोल्टेज आ रही है तो आपको एक बार आईसी को चेंज करके देखना है। अगर आईसी चेंज करने का आपका जो स्पीकर के आउटपुट में वो सिग्नल आ रहा है तो आप समझिए आपकी आईसी ख़राब है। तो मैंने यही दो मेथड होता है जो शॉर्ट आईसी और ख़राब आईसी को चेक किया जाता है। तो आशा रहा समझ में आ गया किसी भी आईसी को कैसे चेक किया जाता है कि वो शॉर्ट है या ख़राब है। तो वीडियो अगर पसंद आया तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी सीख सके। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह किसी और वीडियो में। तो ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।